आपसे पुरानी रंजिश के चलतेक युवक ने महिला पर चाकू से वार कर उसे बुरी तरहे से जखमे कर दिया वही घटना को अज़ाम दे कर आरोपी युवक मौके से फरार हो गया महिला नहलुहान हालत में सिटी थाना पहुची और युवक के खिलाफ शिकायत थी पुलीस ने मामले की गंभीरता को देखते हुए महिला को लेकर आज के अमयत को अस्पताल पहुचे तक हायल महिला का उप्चार करवाया पुलिस ने महिला का मेडिकल करवा कर आरोपी युवक के खिलाफ मामला दर्जे कर जाश शुरू कर दिया जानकारी के अनुसार आज में रोड दोदत्पुरा सिंगा निवासी ओंप्रकाश के पतनी लक्षमी बुद्वार को सुभे अपने घर पर काम कर रही थी एस दुरान उससे रंजिश रखने वाला युवक जनता कॉलोरे निवासी दिनेश उसके घर में गुज़ गया और लक्षमी पर आनन फारन में चाकू से हमला कर दिया जिसका लक्षमी के गले और अंगुली पर गहरे जख्व बन गये अचारक हुए हमले में घर के अने सदसों ने शोर मचाना शुरू कर दिया जिससे दिनेश वारदाक को अंजाम दे कर मोके से फरार हो गया जिसके बाद लक्षमी अपने परेजनों के साथ लहूलुहान हालत में से टिथाना पहुची जहापर पुलिस ने लक्षमी की शिकायत पर दिनेश के खिलाफ मामला दरज़ कर लिया वही मामले को गंविरता से लेते हुए जो डेन चार्ज एसाई रामजस ने उसे मेडिकल के लिए राज़की अम्रत को रस्पतार लेकर पहुचे था उसका उपचार करवाया मेडिकल करवा कर आरोपी दिनेश की तलाश शुरू करती